नमामी गंगे योजना के अंतरगत दिनांग दो से चार नवंबर तक गंगा उत्सप का योजन साहिप गंज में किया गया वहीं गंगा उत्सप के दोरान बिभिन कारिकरमों का उत्गाटन उपाय के द्वारा किया गया अंतिम दीन के दोरान पोखरिया इस्थित टॉन हौल में जीला परसासन के और से दिप प्रजली तेवं सांस्कृतिक कारिकरम का योजन किया गया क्यारक्रम के दौरान सभी बच्चों ने अपने-अपने कला का प्रदर्शन किया वहीं उपस्थित पताधिकारियों ने इनके प्रदर्शन से खुश और लगा कि बच्चों ने उनकी दिल जित लिये संध्या कालीन शकुंतला घाट के निकट भब्य आरती का भियायो जन किया गया वहीं राजमहल बिधाय का नंतो जाने गंगा को स्वक्च रखने की बात कही और नगर निगम से कहा कि कुछी दिनों बाद भब्य महापर्व छठ की शुरुआत होने वाली है इसलिए घाटों की स्वक्षिता बनाय रखने में आमजन सहयोग करें इस भर में नमामी गंगे के माध्यम से गंगा उत्सव मनाय जा रहा है और मानि प्रणार मंत्री नरेंद्र भाई मोधी जी ने एक बहुत ही जनगन को के दिल को चूने वाले मागंगा जो इस देश की आत्मा है मागंगा जिसके कलकल धोनी के साथ देश का जनवानस का भाव जुड़ा हुआ है यहाँ पौरानिक्ता महत्व के साथ-साथ मा गंगा जीवन दाइनी है इस भाव को लेकर के जनजागरन करने और मा गंगा की रक्षा करना का संकल्प लेने का स्वक्षि गंगा, निर्मल गंगा का भाव हर जंजन के मन में आए इस प्रकार के उत्तव इस प्रकार के वातावरन के साथ मा गंगा की भवियारती आज सम्पन हुई है मिशित रूप से यहां इस प्रकार का आयोजन हम सब आने वाले समय में और ज्यादा सुयोजित तरीके से हो और मा गंगा की भव आरती के साथ साथ गंगा के स्वक्सता का शंकल्प हम सब लोग जीवन में उतारे चुकि आने वाला समय में भान पर्व छट कुजा हम सब को बीच में आने वाला है अभी मैंने घाट पर ही डिसी साथ ते और जो समधित अधिकारी है सब लोगों से आगर्व किया हमारे नगरपालिका के भाई सेयर्मेन हैं इनसे भी हमने आगर किया कि घाटों का सफाई है में इस परकार का लोक जागरन का यह अभियान अनवर चलता रहे तो अनुचित उरुस से हम पुना उस गंगा के गौरों को हम पाने की दिशा में स झाल झाल